दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। पूरा वीडियो देखिए, बहुत ही ज्ञानवर्धक वीडियो होगा। ये वीडियो हमने बड़ा सोच समझ कर बना रहा है ताकि किसान भाइयों को जानकारी मिले। देखिए, जब कभी रात के समय अत्यधिक पेट में दर्द, जोड़ों में दर्द और शरीर में ऐंठन हो तो समझ लेना कि कोई ना कोई जहरीला चीज़ काट लिया है। उस समय आप हॉस्पिटल का सहारा लें। हॉस्पिटल ही एक ऐसा जगह है जहां इंसान की जांच, जान बच जाएगी। ये भारत देश का सबसे जहरीला सांप, जिसे हम लोग डोमना चीती, शंख चीती, कॉमन क्रैत और क्रैत के नाम से जानते हैं। इसे साइलेंट किलर के नाम से भी जाना जाता है। ये ज़्यादातर बारिश के मौसम में खाट, बिस्तर, पलंग के ऊपर चढ़कर लोगों को डस लेता है। बारिश के मौसम में बिल के अंदर अगर पानी घुस गया तो ये क्या करता है, सेफ जोन में जाने के लिए ये बिस्तर, खटिया, पलंग चढ़कर जब करवट लेते हैं तो अचानक डस लेता है। डसते ही लगता है कोई चींटी डस लिया, कोई मच्छर काट लिया और नींद के आगोश में ही इंसान की मृत्यु हो जाती है। ध्यान रहे दोस्तों, मेरा WhatsApp number nine double three double three two zero five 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 पर है। अगर किसी भी आदमी का सांप के डसने से या आकाशीय बिजली से अगर मौत हो जाती है तो यकीन मानिए सेंट्रल गवर्नमेंट कहीं कहीं छः लाख, कहीं कहीं चार लाख रुपया देने का प्रावधान है, लेकिन डेथ बॉडी का पोस्टमार्टम कराना ही होगा। बिना पोस्टमार्टम का आठ आना भी गवर्नमेंट देने वाला नहीं है। इसलिए साथियों, मेरा WhatsApp number nine double three double three two zero five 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 पर कॉल कर और भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यकीन मानिए, ये भारत देश का सबसे जहरीला सांपों में एक सांप, जिसे हम लोग कॉमन क्रैत के नाम से जानते हैं। ये वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।